हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब SNP Technical में। आज वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि UTI की तरफ से एक नया अपडेट आया है ekyc का। ekyc मोड के माध्यम से अगर आपने efilling के पोर्टल के माध्यम से इंस्टेंटली PAN Card बनाया है तो आपको पता होगा कि उसमें फादर्स नेम एंड signature नहीं आता है। इसी के रिगार्डिंग में UTI ने एक नया अपडेट निकाला है, वह है e-KYC मोड। अब e-KYC मोड के थ्रू आप अपने efilling वाले PAN Card में फादर्स नेम signature फोटो को अपडेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो e-KYC मोड के माध्यम से यह काम किया जा सकता है। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन एक बार आपको रीड करके बता देता हूँ। यहाँ पर वे सभी आवेदक जिन्होंने आयकर विभाग के efilling पोर्टल यानी यह वाला पोर्टल, ठीक है, तो तत्काल e pan card प्राप्त किया है, UTI पोर्टल से e-KYC मोड के माध्यम से परिवर्तन अनुरोध आवेदन का उपयोग करके परिवर्तन सुधार के लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी जल्दी ही UTI e-KYC का मोड है, वो फंक्शन है, वो अपडेट करेगी अपने इस पोर्टल पर या फिर वो जो psa आईडी है उस पर, दोनों में से किसी भी एक पोर्टल पर e-KYC का मोड है वो आने वाला है, जिसकी मदद से आप फादर्स नेम signature फोटो को अपडेट कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर पहले से कि यहाँ पर e-KYC मोड का फंक्शन है वो यहाँ पर ऑलरेडी मौजूद है, बट ये फंक्शन ओनली एड्रेस Updation के लिए है। बट यहाँ पर एक और फंक्शन आ जाएगा father's name signature photo update के लिए ekyc वाला। जैसे कि यहाँ पर बताया गया है facility for address update in PAN card database through e-KYC mode. Same, same to same ऐसा ही ऑप्शन आएगा आपके लिए father's name and signature photo update करने के लिए। तो जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो इसमें क्या क्या देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको PAN नंबर देना होता है, Aadhaar number, mobile number, email ID और कैप्चा डाल के सबमिट करना होता है। और आपके आधार Card पे जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होता है उस पर एक ओटीपी आता है, वेरीफाई करते हैं तो आपका आधार Card के अकॉर्डिंग आपका PAN Card का जो डाटा होता है उसको अपडेट कर दिया जाता है। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं। e-KYC का मोड के लिए आपका आधार Card मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, इसके अलावा आपके इंडिया के सिटीजन होने चाहिए। साथ ही अगर आपके, आपके आधार Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है या फिर रजिस्टर है तो आप फोटो पे वेरीफाई नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में आप e-KYC का मोड का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो वैसे भी आपको पता होगा कि आपके आधार Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर है, तभी तो आपने efilling के के थ्रू आपने PAN Card बनाया है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आप आसानी से e-KYC मोड के थ्रू अपना PAN Card में father's name, signature and photo update कर पाएंगे। बट ये सर्विस कुछ दिन बाद में लॉन्च होगा, अभी फ़िलहाल ये लॉन्च नहीं होगा। अब इस पर काम चल रहा है, अप्रैल के महीने में ये फंक्शन है लॉन्च हो जाएगा। ये फंक्शन आपको इस पोर्टल के ऊपर या फिर UTI का psa पोर्टल पर देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, जैसे भी ये पोर्टल ये ऑप्शन है लॉन्च हो जाता है तो इस पर एक और वीडियो बना देंगे सेपरेटली, ठीक है। अभी फ़िलहाल जब भी UTI के पी एस आर डी से जब हम PAN Card के लिए करेक्शन के लिए Apply करते हैं, यानी efilling वाला PAN Card को, तो उसमें एक इस तरह का एरर मिल रहा है जिसमें बताया गया है the PAN card is already allotted through e filing portal, start e PAN facility against to the Aadhaar number, please apply with e K Y C option. यानी ये भी बोल रहा है कि आपको ekyc के थ्रू ही आपको अपना PAN Card में करेक्शन करना है, तो तब तक आपको वेट करना होगा। तो ekyc मोड का फंक्शन आने के लिए, तो ये फंक्शन आपको अप्रैल के महीने में देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। इसके बाद में बताया गया है कि ये option available in our portal through change request mode if any correction and updation required. तो ये ऑप्शन जल्दी आने वाला है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर नोटिफिकेशन दे दिया गया है कि अभी तुरंत तो नहीं आएगा, अभी यहाँ पर कोई डेट डिक्लेयर नहीं की किस किस डेट को ये आएगा, बट ये अप्रैल के महीने में ऑलमोस्ट आ जाएगा, ऐसा मानना है हमारा। तो इस पोर्टल के माध्यम से आप ekyc के थ्रू अपना आधार PAN Card में फादर्स नेम signature अपडेट कर पाएंगे बहुत ही आसानी, जैसे कि आप एड्रेस को अपडेट कर पाते हैं। तो इसमें आपको कोई भी आपको जैसे कि गजेटेड ऑफिसर का signature करने करने का जरूरत नहीं है। जैसे कि आपको पता होगा कि अगर आपने पहले भी ये अपना PAN Card में father's name and signature add कराने के लिए अगर आपने Apply किया होगा तो काफ़ी लोगों के ऑब्जेक्शन डले हुए हैं। इस तरह का कुछ देख सकते हैं यहाँ पर, required change and in name proof such a copy of gazetted notification और annexure A daily signature M P M L A councillor gazetted officer along with their office I D proof. तो इस तरह का कुछ ऑब्जेक्शन है वो डाल दिया जा, जाता है, जिसके माध्यम से आप है ना ये gazetted officer and annexure form bill fill up करके ही आप ऑब्जेक्शन को क्लियर कर पाते हैं। तो काफ़ी बंदे ऐसे होते हैं कि वो एनेक्सर फॉर्म को भर तो लेते हैं, बट कोई M M P M L A councillor कोई भी गजेटेड ऑफिस signature करने के लिए रेडी हो जाता है, बट वो अपना ऑफिशियल आइडेंटिटी Card नहीं देता है। ऑफिशियल का मतलब होता है कि वो जिस रैंक पर है, जिस पद पर है, उस पद का उनका एक ऑफिशियल आईडी होता है, वो आईडी देते हैं तभी आपका करेक्शन वो है सक्सेसफुली हो पाता है, उसके बिना होता ही नहीं है। तो ऐसे में UTI ekyc का मोड का ऑप्शन लेके आ रही है फ्रेंड्स, जिसके माध्यम से UTI को ऑटोमेटिकली पता चल जाए कि आपने efilling के वेबसाइट के माध्यम से PAN Card बना है, तो आपको इस तरह का कोई भी ऑब्जेक्शन है वो नहीं डालेगी फ्रेंड्स। तो आसानी से आप अपना फादर्स नेम, signature है, फ़ोटो अपडेट कर पाएंगे। इसके रिगार्डिंग में कुछ फीस लगेगी या नहीं लगेगी, इसके रिगार्डिंग में कुछ भी नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं किया गया है, बट यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगेगा मेरे अनुमान के तौर पर, क्योंकि यहाँ पर एड्रेस अपडेट करते हैं तो यहाँ पर भी कोई फीस नहीं लगती है, तो आपको फीस पे नहीं करना पड़ेगा शायद। तो जैसे कुछ न्यू अपडेट आएगी तो हम आपको तुरंत बता देंगे। अगर आपको ये आपका आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए फ्रेंड्स।